mandsaur संसदीय क्षेत्र में पाण्डेय गुट ने संभाली भाजपा की कमान। पाण्डेय गुट फिर दिखा रहा है दम। मध्य प्रदेश में जैसे जैसे सत्रह नवंबर की तारीख नजदीक आती जा रही है, विधानसभा चुनाव के माहौल में गर्मी बढ़ती जा रही है। mandsaur संसदीय क्षेत्र के आठ विधानसभा सीटों पर सांसद सुधीर गुप्ता गुट और पूर्व सांसद डॉक्टर laxminarayanpandey के पुत्र वरिष्ठ भाजपा नेता सुरेंद्र पाण्डेय गुट आमने सामने हैं। सुधीर गुप्ता गुट जहां पूरे जी जान से भाजपा के अधिकृत उम्मीदवारों को हराने में जुटा है, वहीं दूसरी तरफ सुरेंद्र पाण्डेय गुट भाजपा उम्मीदवारों के पक्ष में माहौल खड़ा कर रहा है। mandsaur संसदीय क्षेत्र में पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सांसद स्वर्गीय laxminarayanpandey का जबरदस्त असर रहा है। यहां की अधिकतर आठ विधानसभा सीटों में से पाण्डेय समर्थकों को ही भाजपा से टिकट मिलते आ रहे हैं। बीते दिनों mandsaur संसदीय क्षेत्र की चार विधानसभा सीटों में पाण्डेय गुट के ओम प्रकाश सकलेचा जावद से, वहीं यशपाल सिंह सिसोदिया mandsaur से, इसके साथ ही जगदीश देवड़ा मल्हारगढ़ से और हरदीप सिंह डंग सुवासरा के नामों की घोषणा की गई थी। mandsaur संसदीय क्षेत्र की बाकी चार विधानसभा सीटों पर सांसद सुधीर गुप्ता अपने उम्मीदवारों को उतारने के लिए जी जान से जुटे थे, मगर पूर्व डॉक्टर laxminarayanpandey के पुत्र पूर्व सांसद प्रतिनिधि सुरेंद्र पाण्डेय ने भाजपा में अपने संपर्कों का लाभ उठाते हुए अपने पिता के समर्थकों को टिकट दिलाने में सफलता पाई। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने नीमच से दिलीप सिंह परिहार, मनासा से माधव मारू, गरोड़ से चंद्र सिंह सिसोदिया और जावरा से राजेंद्र पाण्डेय के नाम की घोषणा कर दी। mandsaur संसदीय क्षेत्र की सभी आठ विधानसभा सीटों पर पाण्डेय समर्थकों को ही टिकट दिए जाने से निराश सांसद सुधीर गुप्ता ने अपने ही समर्थकों को सुधीर गुप्ता गुट पर सुरेंद्र पाण्डेय गुट जिस तरह से भारी पड़ा, उसका असर क्षेत्र में स्पष्ट दिखाई देने लगा है। भाजपा के सांसद सुधीर गुप्ता विधानसभा चुनाव में mandsaur के भाजपा कार्यकर्ताओं का कहना है कि सुरेंद्र पाण्डेय संघर्षशील और कार्यकर्ताओं की मदद करने वाले हैं। पूरे संसदीय क्षेत्र में उनके समर्थकों की संख्या खासी है। वह लगातार अपने पिता के चुनाव सहयोगी रहे हैं, लिहाजा भाजपा के हर छोटे बड़े कार्यकर्ताओं के साथ उनका सीधा संवाद है। उन्होंने भाजपा के सभी आठ उम्मीदवारों के लिए प्रचार प्रसार किया। इस अभियान में पूरी ताकत झोंक दी है। माना जा रहा है कि mandsaur विधानसभा के चुनाव परिणाम का असर लोकसभा चुनाव पर भी पड़ेगा, क्योंकि इसे कहीं न कहीं सेमीफाइनल माना जाता है। सुरेंद्र पाण्डेय गुट को इस संसदीय क्षेत्र में laxminarayanpandey की लोकप्रियता का भी सीधा लाभ मिलता दिखाई दे रहा है। वहीं दूसरी तरफ भाजपा के सांसद सुधीर गुप्ता अपने चहेते उम्मीदवारों को टिकट न दिला पाने की वजह से नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। आप देख रहे हैं बेबाक हिंदुस्तान।